प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Knowledge Plan पर। और आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं NCERT Mathematics सीरीज जो है उसके तहत 10+2 क्लास का जो चैप्टर नंबर 9 है जिसका नाम है Differential equations, उसकी एक्सरसाइज 9.3 को। तो प्यारे बच्चों यहाँ दिया क्या है, in each of the exercises 1 to 5 form a differential equation representing the given family of curves by eliminating arbitrary constants a and b. तो जैसे पहला ही क्वेश्चन आपको दिया है x upon a plus y upon b equal to 1। तो यहां पर क्या कहता है देखिए, ये यहां पर एक लाइन की इक्वेशन दे रखी है पहले क्वेश्चन में। तो देखिए question number first, x upon a plus y upon b equals to 1। ये क्या है, एक लाइन की इक्वेशन आपको पता चल रहा है। कैसे बच्चों, क्योंकि x और y जो वेरिएबल है इनकी पावर एक है। यहां करना क्या है आपको, यहां ये करना है आपको इस लाइन की इक्वेशन की क्या करनी है, डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है। किसी भी कर्व की, किसी भी लाइन की आपको डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी होगी तो कैसे बनाएंगे, जितने उसमें आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स हैं उनको आपको डिलीट करना होगा। और कैसे डिलीट होंगे, जितने वो डेरिवेटिव हों, जितने वो कॉन्स्टेंट्स होंगे। कितने हैं कॉन्स्टेंट्स, एक दो, दो कॉन्स्टेंट्स हैं आर्बिट्रेरी, तो आपको दो बार इसका डेरिवेटिव करना होगा। तो बच्चों कर दीजिए, कैसे करेंगे, पहले कीजिए वन बाई ए आपका एज इट इज, एक्स का हो गया डेरिवेटिव 1, और प्लस में वन बाई बी आपका एज इट इज और वाई का derivative with respect to x हो गया वाई डैश, और इक्वल टू या d y by d x भी लिख सकते हैं आप, और 1 का हो गया इक्वल टू 0 क्योंकि कांस्टेंट है। अब आप क्या काम करिए, यहां इनको डिलीट करने के लिए वन बाई बी और वाई डैश को तो आप एज इट इज रख लीजिए, और one by a, one into one by a, one by a हो गया, उधर ले जाइए, माइनस वन बाई ए हो गया। अब आप क्या करिए, वन बाई बी को भी उधर ले जाइए, तो यहां पर क्या बच गया, केवल वाई डैश। तो बी उधर जाकर के क्या होगा बच्चों, माइनस में ऊपर चला जाएगा ना, बी अपॉन ए। अब क्या कर दीजिए, इसका फिर से डेरिवेटिव कर दीजिए, दोबारा से डेरिवेटिव करोगे तो वाई का डेरिवेटिव वाई डबल डैश, और इधर क्या हो गया बच्चों, जीरो। बस यही आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन है, क्योंकि अब यहां पर ए और बी दोनों के दोनों आपके जो कांस्टेंट से वो कांस्टेंट थे वो दोनों के दोनों डिलीट हो चुके हैं। तो इस प्रकार से आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाती है। इसी तरीके से जो दूसरा क्वेश्चन है, दूसरे क्वेश्चन में क्या कहता है आपको, क्वेश्चन नंबर 2 में दिया इसने y square is equal to, y square is equal to a into b square minus x square. यहां भी आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स हैं दो, ए और बी, तो इनको डिलीट करना होगा। तो कैसे करेंगे, वाई स्क्वायर आपका एज इट इज, ए की बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, a b square minus a की एक्स स्क्वायर से कीजिए ए एक्स स्क्वायर। तो प्यारे बच्चों ये आ जाता है। अब आप क्या काम करो, क्योंकि आपको दो बार डेरिवेटिव करना होगा, दो कॉन्स्टेंट्स हैं, तो डेरिवेटिव कीजिए। वाई स्क्वायर का हो गया, पहले 2 आ गया आगे, वाई आपका एज इट इज, पावर एक हो गई वाई की, वाई का डेरिवेटिव वाई डैश हो गया equal to a b square constants है तो जीरो हो गया, माइनस ए आपका एज इट इज और एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स, तो 2 को मैंने आगे लिख दिया और एक्स यहां पर लिख दिया। अब क्या करो आप लोग, यहां से 2 से डिवाइड कर दीजिए दोनों तरफ, तो y into y dash equal to minus a x बच गया। अब इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट का नाम दे दीजिए, आपको इसकी जरूरत पड़ेगी।
कैसे? देखो अब दोबारा से डेरिवेटिव कीजिए, क्योंकि आपको दो बार करना है, दो कॉन्स्टेंट्स थे। तो यहां पर u इंटू we का फॉर्मूला लगाएंगे आप डेरिवेटिव करने के लिए, तो पहले का डेरिवेटिव वाई डैश हो गया, वाई डैश आपका एज इट इज, ठीक है, फिर प्लस वाई आपका यू का यू, और इसका डेरिवेटिव वाई डैश का y double dash minus equal to minus a x का क्या हो गया माइनस ए, जैसे पांच एक्स का पांच। तो जब इस वैल्यू को आप वन में पुट करेंगे बच्चों, यहां क्या है देखिए वाई वाई डैश तो आपका as it is y into y dash equal to minus a की जगह आप ये वैल्यू रख रहे हैं ना, सारी की सारी रखिए, तो माइनस ए की जगह ये वैल्यू रख रहे हैं इधर वाली, तो y dash into y dash यानी वाई डैश का स्क्वायर रख दिया आपने, वाई डैश का स्क्वायर, फिर plus y into y double dash रख दिया आपने। और ये किसकी जगह रखा है बच्चों, माइनस ए की जगह, लेकिन साथ में इंटू में क्या है एक्स है ना, तो इस सारे की क्या है, ये तो माइनस ए की वैल्यू थी, इसकी एक्स से आपने मल्टीप्लाई कर दी, तो क्या बन जाता है देखिए आपके पास ये, ये हो गया y y dash is equal to x की इसके साथ मल्टीप्लाई करिए बच्चों, एक्स इंटू वाई डैश का स्क्वायर, फिर यहां पर क्या हो गया बच्चों plus x into y into y double dash, ठीक है, ये बन जाता है। अब आप इसको और थोड़ा सिंपल करके लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, देखिए आप इस वाई वाई डैश को उधर ले जाइए तो आपके पास क्या बन जाएगा, देखिए आप इसको लिख लीजिए पहले x y y double dash, ठीक है, फिर प्लस एक्स और वाई डैश का स्क्वायर और माइनस वाई वाई डैश, इसको आप उधर ले गए, ठीक है, और लेफ्ट हैंड साइड में बच गया आपका जीरो। बस यही आपकी Differential इक्वेशन आ जाती है। तो बच्चों जो क्वेश्चन नंबर थर्ड में है वो दिया है आपको क्या, y is equal to यहां दे रखा है a e raise to power three x, फिर दे रखा है plus b e, b e raise to power minus two x. तो यहां बच्चों दो ही कॉन्स्टेंट्स हैं ए एंड बी। तो अब आप इसको क्या कर लीजिए, इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लीजिए, दो बार डेरिवेटिव करना आपको तो कीजिए, y का y dash is equal to यहां पर a आपका एज इट इज, e आपका as it is, e raise मतलब a आपका एज इट इज, e की तीन एक्स का हो गया e की तीन एक्स, और ये तीन आ गया आगे, हो गया डेरिवेटिव, ठीक है। अब इसका कीजिए b आपका एज इट इज, e की माइनस टू एक्स का e की माइनस टू एक्स हो गया, ठीक है, और माइनस टू एक्स का हो गया माइनस का टू हो गया, ठीक है। अब इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड बच्चों। अब इसका फिर से डेरिवेटिव कीजिए आप, दो बार करना है ना, तो y डैश का हो गया y डबल डैश, इसका क्या हो गया, आप क्या करो, इसका जब डेरिवेटिव करेंगे तो तीन ए आपका यूं का यूं, ठीक है, e की तीन एक्स का e की तीन एक्स हो गया, और तीन एक्स का हो गया बच्चों तीन आगे आ गया। ऐसे ही माइनस टू बी आपका एज इट इज, और यहां पर e की माइनस दो एक्स का हो गया e की माइनस दो एक्स, और अब माइनस दो एक्स का हो गया माइनस दो, तो यहां पर क्या हो गया प्लस का दो, ऐसे बन गया। तो इसको क्या लिखा जाएगा बच्चों, ये लिखी जाएगी y double dash is equal to nine a e raise to power three x और प्लस का four b e raise to power minus two x, ऐसे हो गया। इसको मान लेते हैं बच्चों इक्वेशन नंबर थर्ड अब, ठीक है।
अब इनको सोल्व करने का तरीका क्या है, अब आप क्या करें, जैसे ये आप इन दोनों को सोल्व कर लीजिए, फर्स्ट सेकंड और थर्ड को। इनको सोल्व कैसे करेंगे, एक बार तो मैं क्या कर लेता हूं, ये जो आपकी इक्वेशन नंबर सेकंड है इसको मैं टू से मल्टीप्लाई कर लेता हूं और थर्ड में ऐड कर देता हूं बच्चों, थर्ड में। तो कीजिए टू वाई डैश हो गया ना, two y dash is equal to दो तिया छह ए ई रेज टू पावर तीन एक्स हो गया, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या हो गया, माइनस का चार b e raise to power minus two x, ठीक है, कर दी इसके साथ मल्टीप्लाई। अब इस थर्ड को मैं सेकंड को टू से मल्टीप्लाई करके सोल्व कर रहा हूं, यानी कि मैंने इनको ऐड कर दिया बच्चों। ऐड करेंगे तो देखिए क्या बन जाएगा, y double dash plus two y dash, y double dash plus two y dash is equal to क्या हो गया, नौ और छह पंद्रह a e raise to power three x, ऐसे आ गया बच्चों। अब इसमें से किसकी वैल्यू निकाल लो, a e raise to power three x की, तो फिफ्टीन को इधर ले आओ, y double dash plus two y dash क्या हो जाएगा अपॉन में फिफ्टीन, ठीक है, इज इक्वल टू क्या बचा a e raise to power three x, इसकी वैल्यू निकाल ली बच्चों। अब आप लोग क्या करो, इसी इक्वेशन को जिसको मैंने किससे मल्टीप्लाई किया था, मैंने मल्टीप्लाई किया था किस किससे, दो से, इक्वेशन टू को। अब इसको दो की बजाय किससे मल्टीप्लाई कर लो बच्चों, तीन से। तो तीन से मल्टीप्लाई करिए तो थ्री वाई डैश हो जाएगा, three y dash is equal to क्या बना, देखो अब आपने इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो थ्री वाई डैश, जैसे इसको पहले टू से किया था ना आपने, ठीक है, तो टू से किया था तो एक बात और हो गई थी, देखो इसमें टू से किया था तो यहां पर टू वाई डैश आना चाहिए था, ठीक है, ये तो सही है। तो थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो देखो three y dash equal to तीन तीन नौ ए ई की तीन एक्स, नौ a e raise to power three x. अब यहां देखो माइनस का तीन दूनी छह हो जाएगा ना, माइनस छह b e raise to power minus two x हो गया। अब इसी के नीचे मैंने टू, पहले टू को टू से, अब टू को कर दिया थ्री से मल्टीप्लाई कर लिया, अब थर्ड को इसके नीचे ले आओ, थर्ड ये रही, लिखिए y double dash is equal to now a e raise to power three x और साथ में प्लस का four b, four b e raise to power minus two x. तो बच्चों इनको कैसे सोल्व करें, आप सब्ट्रैक्ट कर दो इसमें से, ये घटा दिया मैंने, घटाएंगे तो देखो ये क्या हो गया आपका कैंसिल, यहां बचा three y dash minus y double dash is equal to minus का टेन हो गया ना, ठीक है, b e raise to power minus two x. अब क्या करो, इस साइन को थोड़ा चेंज कर लो बच्चों, आप इस वाई डबल डैश को पॉजिटिव कर दीजिए, थ्री वाई डैश को नेगेटिव कर दीजिए, इज इक्वल टू यहां भी अगर इसके साइन चेंज कर दिए इसका भी हो गया ten b e raise to power minus two x. अब इसकी वैल्यू निकाल लीजिए बी ई की माइनस दो एक्स की, तो दस को इधर ले आइए, तो y double dash minus three y dash upon में टेन इज इक्वल टू क्या बचा b e raise to power minus two x. निकाल ली आपने, यहां से इसकी निकाल ली थी ए ई की तीन एक्स की और यहां से बी ई की माइनस दो एक्स की। अब ये दोनों वैल्यूज कहां रख दीजिए, फर्स्ट में। फर्स्ट कहां थी बच्चों, ये रही फर्स्ट, यहाँ रखिए फर्स्ट में, तो फर्स्ट में रखेंगे तो देखो y आपका यूं का यूं रख दिया, ए ई की तीन एक्स की वैल्यू रखिए तो क्या बन जाएगी ए ई की तीन एक्स, ये देखो ये रहा आपका y double dash plus two y dash upon में फिफ्टीन रख दिया। फिर प्लस में बी की माइनस दो एक्स की वैल्यू रखिए बच्चों, प्लस बी ई की माइनस दो एक्स की वैल्यू क्या है देखो ये रही, ये रही, ये रख दो, तो क्या बन गया ये y double dash minus three y dash upon में टेन रख दिया, ठीक है। अब क्या कर लो आप लोग, दोनों तरफ इसका एलसीएम ले लो बच्चों, एलसीएम कितना बन गया थर्टी, तो थर्टी से मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ, तो थर्टी से मल्टीप्लाई करोगे तो यहां तो क्या हो जाएगा thirty y is equal to, यहां पर क्या होगा बच्चों देखो आप यहां तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह दूनी तीस, दो, दो किससे गुणा करो, दो वाई डबल डैश प्लस चार वाई डैश प्लस यहां पर जब थर्टी मल्टीप्लाई में करेंगे तो यहां तीन आ जाएगा, तीन किससे प्लस तीन वाई डबल डैश माइनस का तीन तिया नौ वाई डैश, ऐसे आ गया। अब यहां क्या बन गया थर्टी वाई आपका एज इट इज, ये एक जैसी टर्म देखो दो और तीन पांच, पांच वाई डबल डैश माइनस नौ वाई डैश में से चार वाई डैश घटाइए माइनस के फाइव वाई डैश। अब इसको पांच से डिवाइड कर दीजिए बच्चों, पांच से डिवाइड करोगे तो यहां पर क्या हो जाएगा छह y equal to y double dash minus में वाई डैश, ऐसे आ गया ना। अब आप लोग क्या कर लीजिए बच्चों, इस छह वाई को और उधर ले जाइए तो क्या बन जाएगा y double dash minus y dash minus six y equal to zero. तो इस प्रकार से ए और बी आपके डिलीट हो जाते हैं, आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाती है, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट जो सम है आपका, नेक्स्ट है question number fourth. Question number fourth में आपको क्या दिया है, y is equal to e raise to power क्या दिया है टू एक्स इंटू में वन पल ए प्लस और बी एक्स, ऐसे है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो ये है, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, शायद आपको इसकी जरूरत पड़ जाए, ठीक है। तो अब आप इसका दो बार डेरिवेटिव करेंगे क्योंकि यहां दो कॉन्स्टेंट्स हैं, तो करिए वाई डैश इसका करो, यहां पर एक ये फंक्शन है और एक ये, दो हो गए ना, तो दोनों का जब डेरिवेटिव करेंगे तो u इंटू we का फार्मूला, ई की टू एक्स का क्या हो गया, ई की टू एक्स और टू आ गया, टू एक्स का टू आ गए, ये यूं का यूं ए प्लस बी एक्स लिख दिया। फिर क्या करा बच्चों आपने, अब इसका करेंगे तो ए का तो जीरो, बी एक्स का क्या हो गया बी हो गया, बी हो गया ना, और ई की टू एक्स यूं का यूं, ठीक है, हो गया। अब आप लोग क्या करो, यहां ध्यान से देखो, वाई डैश यूं का यूं, टू भी यूं का यूं, ठीक है, और ये देखो ई की दो x into a plus b x, ये रहा ऊपर ई की two x into a plus b x, मैं दो को यूं का यूं लिख दूं और इसकी जगह मैं पूरे की जगह क्या लिख सकता हूं ये वाई, तो टू वाई हो गया, ठीक है। और प्लस में यहां बचा क्या बच्चों आपके पास बी ई की टू एक्स, ऐसे आ गया नहीं आ गया, ठीक है प्यारे बच्चों, अब इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। ठीक, अब इसका फिर से डेरिवेटिव कर दें, क्योंकि तीन दो बार तो मुझे करना ही है, तो करो वाई डैश का वाई डबल डैश, टू आपका as it is, Y dash का वाई का वाई डैश प्लस, अब यहाँ क्या करो, बी तो कांस्टेंट है, ई की टू एक्स का क्या करो बच्चों, ई की टू एक्स का डेरिवेटिव करो आप लोग, तो क्या बन जाएगा ई की टू एक्स का डेरिवेटिव, ई की टू एक्स अपॉन में इंटू में टू, तो टू को इधर ले आओ आप लोग। अब आप क्या करो, यहां से बच्चों जैसे देखो इसमें से बी की वैल्यू निकाल लो, ठीक है ना, इसमें से बी की वैल्यू निकाल के या बी ई की टू एक्स की वैल्यू निकाल लो, तो कहां रखोगे आप, इसमें रख देंगे सेकंड में, ठीक है ना। यहां क्या है, बी ई की टू एक्स है या नहीं आपके पास, ठीक, तो मैं बी ई की टू एक्स की वैल्यू निकाल रहा हूं, तो क्या बन जाएगी, देखिए आप इसको इधर ले आइए, क्या बन जाएगा, y double dash minus two y dash हो गया है नहीं उधर जाने के बाद, इक्वल टू यहां क्या बचा देखो, टू इंटू में बी इंटू में ई की टू एक्स, ऐसे हो गया। अब किसकी वैल्यू निकाल रहे हैं हम, बी ई की टू एक्स की, तो टू को उधर ले जाओ, तो टू को इधर लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, ये डिवाइड में टू आ गया, ये इसकी वैल्यू आ गई ना बी की, तो यहां रख दीजिए अब किसमें, इस वैल्यू को इक्वेशन नंबर सेकंड में, तो सेकंड में रखेंगे तो ये सोल्व हो जाएगी। कैसे रहो सोल्व होगी देखियो, आपका ये कांस्टेंट खत्म हो जाएंगे ना, तो सेकंड में रखेंगे ना वाई डैश यूं का यूं इक्वल टू टू वाई यूं का यूं, वाई डैश और इक्वल टू टू वाई यूं का यूं, ठीक है बच्चों। और प्लस में बी की टू एक्स की जगह ये वैल्यू आपने निकाल रखी है, क्या निकाल रखी है, ये रही वाई डबल डैश माइनस, ठीक है ना, प्लस में है ये, प्लस लिख के और ये रख देंगे y double dash minus two y dash upon two, ठीक है, प्लस का क्या y double dash minus two y dash upon में टू, ये हो गया बच्चों। अब आप लोग क्या करा काम करो, इसका एलसीएम ले लो बच्चों दो, अब दो से क्या करते हो दोनों तरफ मल्टीप्लाई, तो यहां पर देखो क्या बन जाएगा टू वाई डैश और यहां पर equal, equal to four y और प्लस में y double dash minus two y dash हो गया है नहीं हो गया, बिल्कुल हो गया। अब आप लोग क्या काम करो, इसको सोल्व करने के लिए उधर देखो पहले वाई डबल डैश को लिख देता हूं मैं, वाई डबल डैश, ठीक है, फिर ये देखो माइनस टू वाई डैश है आपका, ठीक, और ये जो इधर वाला टू वाई डैश है ये उधर जाकर के माइनस हो जाएगा, तो माइनस का फोर वाई डैश हो गया, ठीक है, और फिर लास्ट में क्या है प्लस का four y plus four y equal to zero. अब आपके दोनों कांस्टेंट खत्म हो जाते हैं, यही इसकी डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कहता है देखिए, क्वेश्चन फाइव, तो यहां है y is equal to a e raise to power x into a cos x plus b यहां पर दिया बच्चों साइन एक्स, ठीक है। करो इसका डेरिवेटिव, आप इसको वन मान लेते हैं पहले। अब देखो, अब दो डेरिवेटिव हैं ए और बी, दो बार डेरिवेटिव वाई डैश हो गया। अब यहां you into we का फार्मूला लगाओ, तो ई की एक्स का ई की एक्स, ये यू का u, a cos x plus b sine x कर दिया। फिर क्या करोगे बच्चों आप लोग, इसको ई की एक्स को यू का यू रखोगे, e raise to power x को यू का यू रख दिया और अंदर वाले का डेरिवेटिव इसका, तो क्या हो जाएगा ए और कोस एक्स का माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन एक्स। यहां देखो बच्चों, बी साइन एक्स का प्लस का बी यूं का यूं और साइन एक्स का हो गया कोस एक्स, ठीक है। अब आप लोग क्या काम करो, यहां से एक काम करते हैं, वाई डैश यूं का यूं, और ये तो यूं की यूं वही टर्म आ गई ना ऊपर वाली यूं की यूं, तो ये तो कौन था आपका वाई था, तो आपका जो ई की एक्स और ये यहां तक का था ये तो यूं का यूं ऊपर वाला ही है, तो इसलिए यहां मैंने रख दिया वाई, और प्लस में ये अगला लिख लो अब ई की एक्स और इंटू में minus a sine x, minus a sine x plus b cos x रख दिया आपने बच्चों। फिर दोबारा फिर से डेरिवेटिव दो बार तो करना ही आपको, तो वाई डैश का हो गया वाई डबल डैश, वाई का वाई डैश और प्लस में फिर से वही फॉर्मूला लगाएंगे यहां पर, ठीक है, ई की एक्स का you into we का, ई की एक्स का ई की एक्स और ये यू का यू कौन, minus a sine x plus b cos x कर दिया। अब यहां पर देखो ध्यान से, ये मैंने इसका डेरिवेटिव लिख दिया, ये यूं का यूं, अब इसका करेंगे प्लस में, जब इसका डेरिवेटिव करेंगे ना तो देखिए माइनस में आएगा बच्चों, मैं पहले ही माइनस का निशान लगा लेता हूं बाहर, ठीक है। कैसे आएगा देखिए, माइनस ए साइन एक्स का हो गया माइनस, मतलब या प्लस कर लीजिए आप पहले, फिर बाद में कर देंगे, प्लस का निशान लगा दिया मैंने, माइनस ए साइन एक्स का माइनस ए कोस एक्स हो गया, प्लस बी कोस एक्स का माइनस बी साइन एक्स हो गया या नहीं हो गया, हो गया। अब आप लोग क्या काम करो, ये हो गया y double dash is equal to y dash plus e की एक्स, यहां पर देखो आपका minus a sine x plus b cos x, ठीक है बच्चों, और यहां पर मैंने माइनस कॉमन निकाल दिया अंदर से, तो बचा क्या देखिए बच्चों अंदर a cos x plus plus का बी साइन एक्स, दोनों प्लस के हो गए। अब ये जो है ना देखो आपका a cos x plus b sine x, और ये जो ये सारा का सारा क्या हो रहा है देखो ध्यान से, ये क्या बन रहा है। और एक बात और है, यहां मैंने एक चीज नहीं लिखी, ई की एक्स का तो ई की एक्स ये यूं का यूं, फिर मैंने इसका डेरिवेटिव कर दिया और साथ में क्या था इसके ई की एक्स भी तो था ना, ई की एक्स, ठीक है, ई की एक्स ये है। अब ये वापिस वाप क्या आ रहा है आपका, ये तो वही आ रहा है वाई, ई की x a cos x plus b sine x, ठीक है ना, ई की x a cos x plus b sine x, यानी उल्टा वाई आ गया है ये नहीं। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, y double dash is equal to y dash. और ये क्या बन रहा है, ये तो ठीक है, मैं ये तो वाई लिख सकता हूँ इसकी जगह तो, लेकिन ये क्या बन रहा है देखो, ये ई की x minus a sine x b cos x की वैल्यू यहां से नहीं निकाल सकते आप। देखियो ई की x minus a sine x plus b cos x की वैल्यू क्या बनेगी बच्चों, यहां से देखो ये वैल्यू बनेगी वाई डैश माइनस में वाई। इसको यदि मैं इधर ले जाता हूं वाई डैश माइनस वाई, तो यहां पर रख दीजिए वाई डैश माइनस में वाई, ठीक है। तो प्लस का क्या लिखूं मैं यहां पर, वाई डैश माइनस में वाई ऊपर से ले ली, और माइनस में यहां पर क्या हो रहा है बच्चों आपका, यहाँ वाई बन रहा है ये सारा का सारा, ठीक है। तो आपने लिख दिया वाई, तो क्या बना y double dash is equal to y dash plus y dash, यानी कि टू वाई डैश, और माइनस में वाई माइनस वाई माइनस का टू वाई, ठीक है, ये हो गया। अब इसको लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं आप, इसको इधर ले आइए, क्या बन जाएगा y double dash minus two y dash और प्लस का two y equal to zero, ठीक है। तो ये आपका डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाती है, ठीक है। उसके बाद आगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेकर के आगे आगे तक, तो बच्चों यहाँ क्या करना है, देखो यहाँ भी डिफरेंशियल इक्वेशन ही बनानी है आपको, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर है आपका सिक्स, इसमें क्या कहता है बच्चों, form the differential equation of the family of circles touching the y axis at origin. तो देखो बच्चों उन सभी सर्कल्स की डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है फैमिली ऑफ सर्कल्स की जो वाई एक्सिस को ओरिजिन के ऊपर टच करते हैं। किसको करते हैं, वाई एक्सिस को। तो बच्चों कैसे सर्कल बनेंगे वो देखो, वाई एक्सिस एट ओरिजिन। तो प्यारे बच्चों जैसे देखो ये आपका क्या हो गया, कोऑर्डिनेट एक्सिस। अब यहां पर अगर मैं कोई सर्कल बनाऊं और किसको टच करता हुआ, वाई एक्सिस को, और कहां पर टच करता हुआ, ओरिजिन पर, तो ओरिजिन पर तो ऐसे टच करेगा या नहीं करेगा, तो ऐसे बनेगा कोई सर्कल, ठीक है। अब एक नहीं है सर्कल, बहुत सारे हैं, फैमिली ऑफ सर्कल्स है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सर्कल्स हैं। तो आप और भी बना सकते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने एक दूसरा सर्कल बना दिया ए ऐसे, वो भी क्या करता है, वाई एक्सिस को ओरिजिन के ऊपर टच करके जाता है ऐसे, ठीक है। तो छोटा बना सकते हैं, बड़े ही बना सकते हैं। तो कितने ऐसे सर्कल हैं जो वाई एक्सिस को ओरिजिन पे टच करते हैं, there are infinite number of circles बना सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो there are infinite number of circles which touch is the, क्या लिखेंगे, वाई एक्सिस एट ओरिजिन, तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सर्कल्स हो सकते हैं। तो प्यारे बच्चों मैं एक सर्कल ले लेता हूं, इनमें से कोई भी एक, जैसे ये बीच वाला ही ले लेता हूं, लास्ट वाला छोटा। तो ये वाई एक्सिस ये ओरिजिन पे टच कर रहे हैं, तो इसका मतलब इसकी जो रेडियस है यहां से यहां तक बनेगी, इसको मान लेते हैं रेडियस क्या है, ए। तो इस सेंटर के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, एक्स की वैल्यू तो ए है और वाई का मान एक्स एक्सिस के ऊपर क्या है, जीरो, क्योंकि ये एक्स एक्सिस है आपकी और ये वाई एक्सिस है, ठीक है। तो यानी कि ये सर्कल जितने भी बनेंगे उन सर्कल की रेडियस ए अथवा आर ऐसे होगी और सेंटर के कोऑर्डिनेट ए जीरो अथवा आर जीरो ऐसे ऐसे बनेंगे या नहीं बनेंगे। तो आप लिखेंगे family of, family of all circles which touches, क्या करते हैं जो touches y axis at origin, origin, ठीक है, आर, यानी उन सभी सर्कल्स की फैमिली जो कि वाई एक्सिस को ओरिजिन पे टच करते हैं, वो सारे के सारे सर्कल, उनकी जो इक्वेशन बनेगी, ठीक है, वो सारे के सारे जो फैमिली बनेगी वो क्या बनेगी, तो सर्कल की इक्वेशन बनेगी बच्चों। वो क्या, कैसे बनाते हैं आप सर्कल की इक्वेशन, x माइनस एच का स्क्वायर, एच का मतलब क्या है, ये फर्स्ट कोऑर्डिनेट यानी a, x minus h square plus y minus k, k की जगह कौन है जीरो, यानी कि वाई माइनस जीरो का स्क्वायर, और is equal to r square, r की जगह कौन है बच्चों, ए है, तो ए का स्क्वायर, ठीक है। तो ये बना x minus a square plus y minus zero यानी y square equal to a square. तो इस प्रकार से सर्कल की इक्वेशन बन जाती है बच्चों। अब हमें करना क्या है, हमें करना है इसकी डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है, सभी सर्कल की फैमिली की डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है। तो खोलिए इसको, आप पहले खोल लीजिए, आसान हो जाएगा। X square plus a square minus two a x plus y square is equal to a square. तो ये ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया बच्चों, तो इसको ऐसे लिख लीजिए x square plus y square minus two a x है ना, इसको उधर ले जाइए तो प्लस टू ए एक्स, ठीक है। इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब आप लोग क्या करो, देखो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गई, सर्कल की इक्वेशन हमने खोल दी। अब इसका डेरिवेटिव कर दो, क्या हो गया, टू एक्स हो गया एक्स स्क्वायर का प्लस वाई स्क्वायर का हो गया टू वाई और वाई का हो गया y dash is equal to two a x का बच्चों टू ए हो गया, ठीक है। इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। अब यहाँ से क्या करें, टू ए की वैल्यू फर्स्ट में रख दो, तो क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर आपका यूं का यूं प्लस वाई स्क्वायर भी आपका यूं का यूं, टू ए की जगह मैं क्या रख रहा हूं, देखो टू ए की जगह ये वैल्यू रख रहा हूं, कौन, two x plus two y into y dash, और साथ में क्या था इसके गुणा में एक्स भी था ना, ये तो मैंने टू ए की वैल्यू रखी है यहाँ पर, तो एक्स को यूं का यूं रख दो, ठीक है। तो देखो क्या बन जाएगा, x square plus y square is equal to two x square plus में two x y y dash, ऐसे हो गया ना। अब आप लोग क्या करो, इस एक्स स्क्वायर को उधर ले जाओ बच्चों, टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर घट जाएगा तो एक्स का स्क्वायर बचेगा। फिर देखो प्लस का यहां पर two x y y dash, और यहां पर या तो वाई स्क्वायर को इधर ही रख लो या उधर ले जाओ तो माइनस हो जाएगा, अगर इधर ही रखते हैं तो वाई स्क्वायर यूं का यूं, बस यही आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाती है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करना है आपको। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में है क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या यहां दिया है बच्चों, form the differential equation of the family of ellipses having, यहां पर form the differential equation of the family of parabolas having vertex at origin and axis along positive y axis. तो देखो बच्चों, ऐसे पैराबोलाज की फैमिली जो जिनका जो वर्टेक्स है वहां तो ओरिजिन, वो तो ओरिजिन के ऊपर है, ठीक है, और सबकी सिमेट्री किसके अलोंग है, वाई एक्सिस के अलोंग है। तो बच्चों ये आपका एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस। तो कैसे पैराबोलाज हैं, ऐसे पैराबोलाज हैं जिनका वर्टेक्स तो ओरिजिन के ऊपर है और सिमेट्री किसके अलोंग है, वाई एक्सिस। तो ऐसे ऐसे पैराबोला बनेंगे आपके, ठीक है नहीं। एक पैराबोला नहीं है, क्या है, फैमिली ऑफ पैराबोलाज। तो ये बहुत सारे पैराबोला हो सकते हैं, there are infinite number of parabolas. तो क्या लिखोगे, equation of, equation of family of, family of all parabolas, parabolas having foci यानी फोकस, फोकाई ऑन, क्या लिखोगे, origin, origin and axis along, axis along Y axis. तो ऐसे जो सारे के सारे पैराबोलाज हैं उनकी इक्वेशन क्या बनेगी बच्चों, ये तो अपवर्ड पैराबोला है ना आपका, तो क्या बनेगी, अपवर्ड पैराबोला की बनेगी x square equal to four a y, ये हो गई। अब आपको इनकी क्या निकालनी है, सारे पैराबोलाज की डिफरेंशियल इक्वेशन। तो बच्चों इसको क्या कर लेते हैं, इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे निकालते हैं आप लोग, क्या कर दो, इसका डेरिवेटिव कर दीजिए। तो डेरिवेटिव करेंगे तो देखो क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स, ठीक है, और इक्वल टू फोर ए आपका as it is, four a आपका एज इट इज, और वाई का हो गया बच्चों वाई डैश, हो गया ना। अब यहां से किसकी वैल्यू निकाल लीजिए, फोर ए की, इसमें रख दीजिए बस, आपका कांस्टेंट एक है ना ए, वो खत्म हो जाएगा। तो निकालिए टू एक्स अपॉन में वाई डैश हो गया, वाई डैश को मैं इधर ले आया, उधर क्या बच गया फोर ए। इस फोर ए की वैल्यू कहां पुट कर दूं मैं, वन में करते हैं। एक्स का स्क्वायर आपका यूं का यूं is equal to four a की जगह बच्चों मैं क्या रख देता हूं, two x upon y dash, two x upon में वाई डैश रख दिया फोर ए की जगह, ठीक है, और साथ में फोर ए तो रख दिया और वाई डैश की वैल्यू क्या है, एक मिनट, फोर ए यूं का यूं रख दिया और वाई तो यूं का यूं है ना आपका, वाई आपका एज इट इज। अब दोनों तरफ किससे मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि इसका एलसीएम क्या है, वाई डैश है ना, वाई डैश से मल्टीप्लाई कर दो, तो एक्स का स्क्वायर वाई डैश हो गया इधर, ठीक है, और उधर क्या हो गया टू एक्स वाई, ठीक। अब आप लेके आ सकते हैं किसको, टू एक्स वाई को इधर, तो टू एक्स वाई को इधर लेकर के आएंगे तो क्या बन जाएगा बच्चों आपके पास, देखो एक्स स्क्वायर वाई डैश और एक्स, आप एक काम कर सकते हैं, एक्स से डिवाइड कर दो दोनों तरफ, तो एक्स से डिवाइड करेंगे तो देखो x y dash is equal to क्या बचेगा, टू वाई, बस यही बन जाएगा ना, x y dash equal to two y. इसको आप इधर ले आइए, x y dash minus two y equal to zero, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं, ये बन जाएगी आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन। यहां पर आपके कांस्टेंट खत्म हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में दिया है आपको क्या, क्वेश्चन नंबर एट में form the differential equation of the family of ellipses having foci on y axis and centre at origin. तो बच्चों कैसी कहता है ये देखो, वो सारी की सारी इलिप्सिस क्वेश्चन नंबर एट में इलिप्स कैसी हैं जिनका सेंटर, जिनकी एक्सिस किसके अलोंग है, वाई एक्सिस के अलोंग। तो आपकी इलिप्स बनेगी कैसे, वर्टिकल इलिप्स, ठीक है, वर्टिकल इलिप्स हो गई, ठीक है। अब ये हो गई आपकी वर्टिकल इलिप्स। सेंटर कहां पर है, ओरिजिन के ऊपर, ये हो गया ओरिजिन के ऊपर सेंटर, तो इसका मतलब ये आपकी एक्स एक्सिस और ये आपकी वाई एक्सिस, ठीक। तो यहां पर आपका सेंटर है इलिप्स का। और कहता क्या है बच्चों, देखो ये जितनी भी फैमिली है ऐसी इलिप्सिस की, ठीक, तो वाई एक्सिस के अलोंग, तो इनकी इक्वेशन क्या बनेगी, equation of, equation of family of, family of all ellipses, ellipses having, having centre at origin, origin and axis along, axis along y axis. अगर वाई एक्सिस के अलोंग है मतलब वो तो क्या बनती है बच्चों, वो तो बनेगी इक्वेशन वाई स्क्वायर अपॉन में a square plus x square upon में b square equal to one होगी या नहीं होगी, बिल्कुल होगी, ठीक है। अगर एक्स एक्सिस के अलोंग होती तो x square upon a square बनता plus y square upon b square. तो अब इसमें कितने कॉन्स्टेंट्स हैं, दो, तो दोनों को डिलीट करना है आपको। तो कैसे डिलीट करेंगे, वही पीछे आया था एक सम शुरू में ही, कैसे आप डायरेक्टली करो, वन बाई ए स्क्वायर आपका एज इट इज, और वाई स्क्वायर का हो गया पहले टू वाई, टू आगे लिख दिया वाई, और वाई का y dash plus one by b square आपका एज इट इज, और एक्स स्क्वायर का बच्चों टू और इंटू में एक्स हो गया ना, ठीक है, और इक्वल टू क्या हो गया जीरो, टू से डिवाइड कर दीजिए दोनों तरफ, खत्म। उसके बाद आप क्या करो, आप जैसे वाई वाई डैश को इधर ही रख लीजिए पहले, या one by a square y y dash is equal to, इसको उधर ले जाए बच्चों, उधर लेके जाओगे तो माइनस एक्स अपॉन में बी का स्क्वायर इक्वल टू जीरो। अब एक काम कर लेते हैं बच्चों, इस वन बाई ए स्क्वायर को उधर ले जाइए, तो y y dash is equal to a square ऊपर जाएगा ना, माइनस ए स्क्वायर अपॉन में बी स्क्वायर, और इंटू में क्या बचा आपका एक्स, ठीक है। अब एक काम और कर लेते हैं, और साथ में किसको और ले जाएं यहाँ पर, बस इसी को ले जाएं, ठीक है। अब इस एक्स को इधर ले आए तो वाई अपॉन में एक्स बच गया यहाँ पे, ठीक है, और वाई डैश हो गया माइनस ए स्क्वायर अपॉन में बी स्क्वायर। अब देखो दोनों तरफ डेरिवेटिव करेंगे ना तो दोनों ए और बी खत्म हो जाएंगे ना। अब करिए डेरिवेटिव, पहले किसके इसका करें, इसके ऊपर देखो you into we का फॉर्मूला लगाएंगे, लेकिन उससे पहले you upon we का लगाना पड़ेगा आपको, तो पहले इसका डेरिवेटिव करते हैं, ठीक है। तो you into we का फॉर्मूला लगा करके, तो कैसे ये हो गया you upon we, तो इसका डेरिवेटिव करिए पहले वाई का, तो वाई डैश, ठीक है, और क्या करेंगे बच्चों आपका, आप एक्स आपका एज इट इज, ठीक, फिर माइनस एक्स का डेरिवेटिव वन और वाई आपका एज इट इज, और नीचे क्या करेंगे आप लोग, एक्स का नीचे वाले का स्क्वायर हो गया, इसका तो मैंने कर दिया। अब वाई डैश यूं का यूं, ठीक है नहीं, प्लस अब वाई डैश का करेंगे आप, वाई डैश का हो गया वाई डबल डैश, अब ये यूं का यूं कौन, वाई अपॉन में एक्स, और इस साइड में क्या हो गया बच्चों, इसका हो गया जीरो, कर दिया डेरिवेटिव। अब करने के बाद ऐसा, अब क्या कर लो, देखो ये बन गया आपका, आपका एलसीएम देखो क्या बनता है दोनों तरफ, एक्स स्क्वायर बन गया ना, तो एक्स स्क्वायर से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दीजिए पूरे को, तो क्या बन जाएगा आपका, यहां तो रह गया x y dash minus y, ठीक है नहीं, ऐसे यही बच गया ना, और इंटू में वाई डैश प्लस में, अब देखो इसकी एक्स स्क्वायर किससे गुणा करांगे ना, तो एक एक्स तो कैंसिल हो जाएगा, एक बचेगा, ऊपर क्या बचेगा, एक्स बचेगा, वाई बचेगा और वाई डबल डैश बचेगा, और उधर क्या हो गया जीरो, ठीक है। तो अब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो क्या बन जाएगा, एक्स वाई डैश का स्क्वायर हो गया, एक्स वाई डैश का square minus y y dash plus x y y double dash equal to zero, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये आ जाता है, ठीक है। तो क्या बोलेंगे इसको, x y y double dash, ठीक है, प्लस एक्स वाई डैश का स्क्वायर और एक्स वाई डैश होना चाहिए ना, वाई डैश का स्क्वायर और माइनस में वाई वाई डैश, ठीक। तो इस प्रकार से बन जाता है बच्चों। उसके बाद next question, question number ninth. Question ninth में क्या दिया है इसने, देखिए क्वेश्चन नाइन्थ में दिया है form the differential equation of the family of hyperbolas having foci on x axis and centre at origin. तो सारे के सारे हाइपरबोलाज जिनका फोकस कहां पर है, एक्स एक्सिस के ऊपर, तो बच्चों, और सेंटर कहां पर है, ओरिजिन पे, तो ये आपकी एक्स एक्सिस हो गई मान लो, ठीक है, और ये आपकी वाई एक्सिस है। और आपके पास जो हाइपरबोला है वो ऐसे हैं कि सेंटर तो ओरिजिन के ऊपर और एक्सिस क्या है, एक्स एक्सिस, तो ये हो गया आपका हाइपरबोला। तो ये इस प्रकार के बहुत सारे हाइपरबोला हो सकते हैं और भी बना सकते हैं ना आप इस तरीके से, ठीक है। और सेंटर कहाँ है सभी का, ये रहा, ठीक है, ओरिजिन के ऊपर। तो इस टाइप के जितने भी हाइपरबोला बनते हैं आपके, तो उनका क्या बनता है, आप और बना सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है, छोट मतलब और इनफाइनाइट नंबर ऑफ हाइपरबोला बन सकते हैं। तो इक्वेशन ऑफ क्या लिखोगे, equation of all family of family of hyperbolas having centre कहां पर, centre at origin and axis along, axis along क्या लिखोगे, एक्स एक्सिस आर। क्या बन जाएगी इक्वेशन उनकी सभी की, एक्स एक्सिस पे होंगे तो बच्चों एक्स स्क्वायर अपॉन में a square minus y square upon में b square equal to one होगी, ठीक है। अगर क्या होती है आपकी वाई एक्सिस के अलोंग होते सारे वो हाइपरबोला, तो वाई स्क्वायर अपॉन में a square minus x square upon b square equal to one होता, ठीक है। तो अब देखो तो अब आप इसकी डिफरेंशियल इक्वेशन बनाएंगे कैसे, वही तरीका सेम यूं का यूं, इसका डेरिवेटिव कीजिए, वन बाई ए स्क्वायर यूं का यूं और एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स, ठीक है, फिर minus y one by b square आपका यूं का यूं और वाई स्क्वायर का हो गया टू वाई, टू वाई और वाई का y dash equal to zero. तो बच्चों वही काम कर लीजिए आप लोग, कैसे, इसको यहीं रख लीजिए डेरिवेटिव वाली टर्म को, minus one by b square, one by b square और टू से डिवाइड कर दीजिए, पहले कर दीजिए, कर दिया तो y into y dash is equal to minus one by a square और इंटू में एक्स हो गया ना, ठीक है, उस साइड में ले गया मैं, माइनस से माइनस आपका कैंसिल, बी स्क्वायर को उधर ले जाइए बच्चों, क्या बन जाएगा y into y dash is equal to b square upon a square और इंटू में एक्स बच गया ना। अब आप क्या करो, इस एक्स को फिर से इधर ले आइए, y upon x y dash is equal to b square upon a square, फिर से डेरिवेटिव कर दीजिए, वही काम करो जैसा पिछले में किया था, वाई डैश हो गया एक्स यूं का यूं माइनस एक्स का वन हो गया वाई यूं का यूं, नीचे बच्चों एक्स का स्क्वायर इसका कर दिया मैंने, फिर वाई डैश यूं का यूं कर दिया, प्लस फिर वाई डैश का वाई डबल डैश और ये यूं का यूं, कौन वाई अपॉन में एक्स और इक्वल टू इस साइड में क्या हो गया जीरो हो गए खत्म आपके कांस्टेंट। तो अब देखो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई बोथ तरफ बोथ साइड क्या करते हो, क्या हो जाएगा x into y dash minus में वाई और इंटू में क्या होगा वाई डैश प्लस यहां पर क्या हो जाएगा बच्चों एक्स से मल्टीप्लाई होगा ना, एक एक्स बचेगा तो एक्स इंटू वाई और y double dash equal to zero, multiply कर दीजिए इसकी, क्या बन जाएगा एक्स वाई डैश का square minus y y dash और plus x y y double dash equal to zero, बस यही आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में है क्वेश्चन नंबर टेंथ में क्या दे रखा बच्चों, form the differential equation of the family of circles having centre on y axis and radius three units. तो देखो बच्चों कैसे करेंगे, सेंटर कहां पर है वाई एक्सिस के ऊपर और रेडियस कितनी है तीन यूनिट। क्वेश्चन नंबर टेंथ, तो यहां पर है आपके पास किस तरह के सम का सम है ये, सर्कल का जो सेंटर है वाई एक्सिस के ऊपर है। तो पहले आप क्या करें, कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाएं। तो कोऑर्डिनेट एक्सिस बना करके आप लोग क्या करें बच्चों, ये आपका एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस। सेंटर कहां पर है वाई एक्सिस के ऊपर और रेडियस है तीन यूनिट। अब की बार ये टच नहीं करते बच्चों सर्कल, सर्कल जो हैं फैमिली ऑफ सर्कल्स ये ऐसे हैं, देखो ओरिजिन को टच करने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है, ऐसे तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सर्कल्स हैं इस प्रकार से, बहुत सारे हो सकते हैं।
और सबका सेंटर कहां पर है, वाई एक्सिस के ऊपर। रेडियस कितनी है, तीन यूनिट। तो बच्चों देखो एक बात सोच के देखो, अगर ये सेंटर जो है सी, ये क्या बनेगा, ये वाई एक्सिस के ऊपर है वैल्यू, तो वाई एक्सिस के ऊपर वैल्यू को आप लोग क्या मान सकते हैं, जैसे सेंटर के कोऑर्डिनेट एच कोमा के मानते हैं ना, तो एच तो जीरो है इसमें, एक्स की वैल्यू तो, तो के वाई की वैल्यू क्या होगी, वो तो एक प्रकार से के होगी ना, और एक्स की वैल्यू क्या होगी यहां पर जीरो, तो ये तो हो गया सेंटर। एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा वाई एक्सिस के ऊपर, वाई कोऑर्डिनेट एच के के हिसाब से के मान लिया, और रेडियस कितनी है तीन यूनिट, ठीक है, तो आर कितनी हो गई थ्री यूनिट्स, ठीक है। तो ये सारे के सारे फैमिली ऑफ सर्कल्स की इक्वेशन क्या बनेगी, equation of, equation of all family of, family of, equation of family of all such type of circles, such type of circles, इस प्रकार के जितने भी सर्कल बनेंगे उनकी इक्वेशन बनेगी क्या बच्चों। तो सर्कल की इक्वेशन कैसे निकालते हैं, एक्स माइनस एच का स्क्वायर, यानी एच तो जीरो है तो एक्स का स्क्वायर ही हो गया, प्लस वाई माइनस के का स्क्वायर और इज इक्वल टू आर क्या है बच्चों तीन, तीन का स्क्वायर हो गया नौ। तो यहां पर देखो आप, आपके पास आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है कितने, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है आपके पास केवल एक, तो आपको इसका एक बार ही डेरिवेटिव करना होगा। तो इस सर्कल की इक्वेशन का डेरिवेटिव कर दीजिए आप, क्या बन जाएगा देखिए यहां से, एक्स स्क्वायर का करोगे तो टू एक्स, ठीक है, प्लस इसका करोगे तो टू आगे आ गया और वाई माइनस में के हो जाएगा, ठीक है। अब आपने पावर का किया है, इसकी पावर एक हो गई, अब y माइनस के का करेंगे तो y का हो गया y डैश, के का तो जीरो हो जाएगा y डैश, और इज इक्वल टू नाइन का हो गया बच्चों जीरो हो गया। अब आप लोग क्या कर लीजिए, टू से डिवाइड कर दीजिए, यानी कि x प्लस वाई माइनस में k into y dash is equal to zero. अब आप लोग क्या करिए, इस x को उधर ले जाइए, यहां पर क्या बचा y minus k into y dash is equal to minus x हो गया। अब आप लोग क्या करो, यहां से इसको y माइनस के को क्या कर लीजिए, उधर ले जाइए, ठीक है, या फिर एक, हाँ, इसको y डैश अपॉन में माइनस एक्स ले आइए, किसकी वैल्यू निकाल लीजिए आप, y माइनस के की वैल्यू निकाल लीजिए, क्या बन जाएगी देखिए, ये बन जाएगी, इसकी निकाल लीजिए y माइनस के, ऊपर उधर क्या बच गया आपका माइनस एक्स और नीचे y डैश चला जाएगा, ठीक है। अब ये क्या काम करो आप, ये जो आपने y माइनस के की वैल्यू निकाली है ना, इसको वन में पुट कर दीजिए, वन में पुट करो, यहां पर क्या हो जाएगा x का स्क्वायर प्लस y माइनस के की जगह आपने क्या रख दिया x minus y dash, minus का x अपॉन में y डैश है, minus x upon y dash, और इसका क्या है बच्चों यहां पर देखो स्क्वायर और इज इक्वल टू रख दिया आपने नाइन के, ठीक है, ऐसे कर दिया। अब आप लोग खोलिए इसको, क्या बन जाएगा देखिए, x square plus x square हो गया ना माइनस का स्क्वायर, और नीचे वाई डैश का स्क्वायर और इक्वल टू नाइन। अब वाई डैश स्क्वायर से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर वाई डैश का स्क्वायर प्लस यहां पर देखो क्या बना एक्स का square is equal to nine y dash का स्क्वायर, ऐसे हो गया। इस वाई डैश स्क्वायर को इधर ले आइए बच्चों, क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर वाई डैश का square minus nine y dash का स्क्वायर इज इक्वल टू और प्लस में एक्स का स्क्वायर इक्वल टू क्या बच जाएगा आपके पास, जीरो बच जाएगा या नहीं बच जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, देखिए ये बन जाएगा कैसे, आप इसमें से कॉमन निकाल दीजिए क्या, वाई डैश स्क्वायर। तो वाई डैश स्क्वायर जब कॉमन निकाल लेंगे बच्चों, यहां बचेगा क्या, एक्स का स्क्वायर माइनस में नाइन और प्लस में x square equal to zero. तो इस प्रकार से आपका जो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट था वो खत्म हो जाता है के, ठीक है। तो ये आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन बन। तो जो क्वेश्चन नंबर है आपका इलेवन, ये दोनों ऑप्शनल हैं, इलेवंथ और ट्वेल्थ। तो ऑप्शनल इलेवंथ में क्या दे रखा है देखो, तो ये कोई इक्वेशन है बच्चों, y is equal to c one e की एक्स, फिर दे रखा है plus c two, c two e raise to power minus x है, ठीक है। इसमें which of the following differential equation has y is equal to this as the general solution. ये कहता है बच्चों इनमें से किसका ये जनरल सॉल्यूशन है, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो आप इसका डेरिवेटिव कर दीजिए, क्या बन जाएगा, यहाँ पर d y by d x, d y by d x की फॉर्म में दे रखा है, तो ये बच्चों क्या बनेगा, देखो दो कांस्टेंट है ना, तो दो बार डेरिवेटिव करना पड़ेगा आपको। तो करिए c one as it is constant है, ई की एक्स का ई की x plus c two constant और ई की एक्स का ई, ई की माइनस एक्स का ई की माइनस एक्स, लेकिन माइनस एक्स का माइनस वन होगा ना, ऐसे कर दिया मैंने, ठीक है। अब आप लोग क्या करो, इसको दो बार डेरिवेटिव करना है आपको, तो आप लोग इसको वन मान लीजिए, इसको टू, अब दोबारा फिर से कीजिए, तो डी टू वाई अपॉन में डी एक्स का स्क्वायर क्या बनेगा बच्चों, सी वन आपका एज इट इज ई की एक्स का ई की एक्स माइनस सी टू आपका एज इट इज ई की माइनस एक्स का ई की माइनस एक्स, माइनस एक्स का प्लस वन हो गया ना। अब यहां देखो ये वापिस क्या आ गया आपके पास, ये तो वापिस वही आ गया, कौन, वाई, ठीक है। तो आप यहां पर क्या लिख सकते हैं, वाई, यानी डी टू वाई अपॉन में डी एक्स का स्क्वायर इक्वल टू वाई हो गया ना, ये वाई को इधर ले आइए, minus y equal to zero. तो बच्चों इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही आ जाता है, option number B, option B में यही दिया आपको, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन लास्ट यानी कि ट्वेल्थ में आपको दिया है क्या, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में भी ऐसा ही है, ट्वेल्थ में है आपके पास y is equal to x है बच्चों, y is equal to x कोई इक्वेशन है, which of the following differential equation has y equal to x as one of its particular solution. इनमें से कौन सा इसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन है, तो बच्चों दो बार डेरिवेटिव करके चारों के चारों जो आपको ऑप्शन दिए हैं, तो इनमें से देखो इसने एक बार डेरिवेटिव किया क्या, d y by d x, d y by d x हो गया इस तरफ, ठीक है, और एक्स का हो गया बच्चों वन। फिर से कीजिए आप, फिर से करेंगे तो देखो डी टू वाई अपॉन में डी एक्स का स्क्वायर बन जाएगा नीचे, और एक का हो गया जीरो, ठीक है। अब ये चार जो ऑप्शन है ना, इनमें से आपका जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर सी में पता है इसने क्या दे रखा, देखो इसने दिया है डी टू वाई अपॉन में डी एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर और d y by d x और प्लस एक्स वाई बराबर होगा जीरो। तो देखो ये दोनों वैल्यू रख के देख लीजिए, सारी की सारी वैल्यूज यूं की यूं रख के देखो इसमें, D two y upon d x का स्क्वायर क्या हो रहा है बच्चों, आपका जीरो रख दिया, minus x square, x square मैंने यूं का यूं रख दिया, रख दिया, और d y by d x की वैल्यू कितनी है बच्चों, ये रही आपकी वन, तो ये भी यहां पर वन यूं की यूं रख दी, प्लस एक्स, एक्स की जगह मैंने एक्स रख दिया, और वाई की वैल्यू देखिए यहां से देख लीजिए क्या है, यहां पर भी एक्स ही है ना, तो एक्स यूं का यूं, वाई की जगह एक्स रख दिया, और इक्वल टू जीरो आना चाहिए बच्चों, तो zero minus x square into one यानी x square plus x into x यानी एक्स का स्क्वायर, तो ये कट करके क्या आ जाता है, ये आपका जीरो ही तो आ जाता है, बस यही आपका ऑप्शन सही है, कौन सा ऑप्शन नंबर है सी, ठीक है। तो बच्चों आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है, बड़े ध्यान से आपको इसको समझना है। अगली एक्सरसाइज जब तक करेंगे तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।